hamas में हमले से भड़के इजराइल ने पूरी गाजा पट्टी पर कब्जे की तैयारी शुरू कर दी है। अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, इटली और जर्मनी जैसे ताकतवर देशों के समर्थन के बाद इजराइल ने गाजा पर पूरी घेराबंदी कर ली है। बिजली, पानी, खाने और ईंधन की आपूर्ति रोक दी है। इससे गाजा में रह रहे लोगों पर संकट के बादल मंडराने लगे हैं। यहां रहने वाले 80% लोग मानवीय सहायता पर निर्भर हैं। पानी, बिजली, खाने, दवा आदि सब कुछ बाहर से ही आ रहा है। अगर आपूर्ति नहीं की अनुमति नहीं दी गई तो गाजा पट्टी पर नए मानवीय संकट के कगार पर पहुंच जाएगा। इसी बीच संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने कहा कि मैं इजराइल की वैध सुरक्षा चिंताओं को पहचानता हूं। मैं यह भी याद दिलाता हूं कि सैन्य अभियान अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानून के अनुसार सख्ती से संचालित किया जाना चाहिए। रसद रोकने के साथ ही इजराइल hamas के ठिकानों को निशाना बनाने के लिए लगातार गाजा में बमबारी कर रहा है। उसने 3 लाख से ज्यादा सैनिकों को गाजा कूच करने के आदेश दिए हैं। इन हमलों में लगातार करीब 700 लोगों की मौत हो गई, जबकि हजारों घर मलबे के ढेर में बदल गए। सड़कें चलने लायक नहीं बची। गाजा में 1,20,000 से ज्यादा लोग अपने घरों में विस्थापित हो गए हैं। उल्लेखनीय है कि गाजा पर hamas चरमपंथियों का कब्जा है, लेकिन इसका एयर स्पेस इजराइल के कब्जे में है। यहाँ के समुद्री तट पर भी इजरायली सेना तैनात है। इस वजह से इजराइल की मंजूरी के बिना गाजा में कोई भी सामान नहीं आ सकता है। गौरतलब है कि इस युद्ध की शुरुआत hamas ने ही की थी। तेल अवीव समेत कई इजरायली शहरों पर hamas के हमले में 900 से अधिक लोग मारे जा चुके हैं। अब तक इजराइल ने बदले की कार्रवाई करते हुए गाजा को hamas से मुक्त कराने की ठान ली है।